इधर अमरवाडा के जमुनिया में नाबालिक के साथ हुए रेप और हत्या के मामले में कोट ने फैसला सुनाते हुए आरोपी को फांसी की सजा दी है साथ ही इस घटना में सहीयोगी आरोपी को साथ साल की सजा सुनाई है गटना जुलाई के महीने में हुई थी जिसमें आरोपियों ने नाबालिक का अफरन कर उसके साथ रेप किया और फिर उसकी हत्या कर लाश को बोरे में बंद कर माचा गोरा डैम में फेक दिया था पुलिस ने दो दिनों में ही मामले का खुलासा करते हुए जाच की और पंदरा दिन के भीतर ही कोट में चालान पेश किया था इस मामले की फास्ट्राक कोट में सुनवाई के लिए अभियोजन पक्ष की तरस से हाई कोट को आवेदन दिया गया था लिहाजा कोर्ट ने भी लॉकडाउन के दौरान सतत सुनवाई की और तीन महीने के भीतर ये फैसला सुनाया आरोपी रितेश और रोशन धूर्वे को फांसी की सजा सुनाई गई है और सह आरोपी धनपाल उईके को साथ साल की सजा सुनाई गई है अजया गई है अजया गई है अजया गई है इसमें मुख आरोपी रितेश और प्रोशन है उसको 302 में अजया गई है लगभग 15 दिन के अंदर ये इसमें चालान पेस किया गया और लागडाउन अवधी के दोरान ही इसमें मानी हाई कोट से पर्मीशन लेकर लागडाउन में इसका पूरा तीन महिने के अंदर नेड़े लिया गया मुक्रूप सेब ने इस बात की फूकस किया कि आर जुम्रतिका थी साड़े तीन मुश की अबोद बच्ची थी और उसके अपरोशी दोरा इसके वैस्वासिक संबन थे उसके गला में चुनी बान थे गुम में चुनी बान को इसके अंदर बलात्तार किया गया था इसके पर अबर के फैसला आया है एक 116 दिनों में फैसला माने नियारे में आजपदान किया है जिसमें कि आरूपी उप्टेश को मुट्टुदर्णी सेज़ा दी गई है धारा 302 और 16501 के अंतरकत सेज़ा दी गई है इसके लाबा जो है 306 AB के अंतरकत मुटुदर्णी दिया गया ह ओब के गईबर के विला दी अंतरकत सेज़ा गयारे में पुर्णी खायब के अंतरकत सेज़ा है आया है